नमस्कार योर हेल्थ डॉक्टर में आपका स्वाकत है चोटी सी हरी लाइची और इसके बारा ऐसे कमाल के फायदे जो सायदी आपने शुन्य होंगे आज हम आपको बताते हैं कि आखे चोटी सी हरी लाइची के कितने घजब के फायदे होती हैं भारती रसोई में इस्तमाल होने वाली हरी लाइची का इस्तमाल खाने में स्वाद बढ़ाने के लिए किया जाता है बगर क्या आप जानते हैं कि छोटी सी देखने वाली है लाइची आपकी कई हैल्थ एवं ब्यूटी प्रॉब्लम्स को भी हल करती है जी हाँ इलाइची का सिवन पत्री गली की समझें कफ गैस बावसीर टीवी मुहासे और ज़ड़ते बालो जैसी सब कई सारी परिशानियों को चुट्कियों में समाप्ट कर देती है तो आईए जानते हैं इसके जवर्दत फायदी पहला है पेट हो जाएगा अंदर अगर आपका बढ़ा हुआ पेट है तो दो ऐलाइची रात को घरम पानी के साथ खा लें इस से आपका जितना भी बढ़ा हुआ पेट है वे अंदर हो जाएगा इसमें potassium, magnesium, vitamin B1, vitamin B6 और vitamin C होता है जो extra calorie बन करने में आपकी मदद करता है दूसरा फायदा है पत्री को खत्म करता है सोने से पहले एक इलाइची को गरम पानी के साथ खाने से पत्री जल्दी से तूट कर urine के रास्ते बाहरा जाती है साथ ही इससे सीने में जलन और जोड़ों के दर्द में भी रहात मिलती है तीसरा जो फायदा है वह अनित्रता की समस्थे कुछ लोगों को धेर सारा काम करने के बाद भी रात को नीद नहीं आती सोने के लिए लोग दवाईओं के साहरा लेती है जिसका शरीप बहुत ही कलाइद प्रभा पड़ता है नैचुरल तरीके से नीद लेने के लिए रोजाना रात को सोने से पहले लाइची और गरम पानी के साथ खाएँ इसे नीद आईगी और खराटी की समस्थे भी वेक्ते की दूर हो जाईगी अगला जो फाइदा है वे तनाव से राहत रोजाना राइची का काड़ा पीने से मानसिक तनाव दूर होता है और इसका काड़ा बनाने के लिए लाइची पाडरों को पानी में उबाले और आप काड़े में थोड़ा तशायद मिला कर कुछ दिन पीने से आपको फर्क दिखाई देगा अगला चीज फायदा है पेट से जोड़ी समस्या कुछ लोग को हमीशा पेट समझने प्रॉब्लम रहती है जैसे कि पेट ठीक न रहना, बाल जढ़ना, इन दोनों ही समस्यां से बचने के लिए सुभा के समय खाली पेट एक लाइची गुनगुने पानी के साथ ले ले कुछ दिनों में आपकी ये बीमारी प्लेकुल्टी को चाहिए अगला है गैस और एसिडिटी गैस और एसिडिटी कब्ज पेट में एठन की समस्या लाइची तुरंते दूर करती है इसके साथ ये हिचकी से भी हमेराहत दिलाती है इस एक चीज को चवाने से हमारा वज़न भी कम होता है अगला है बहतर ब्लड सर्कुलेशन के लिए हर एलाइची फेबडों में रख संचार गती को ठीक रखता है इसके साथ ये अस्तमा, जुखाम, खांसी चाही समस्याओं सो भी रहत पहुचाती है ये बलगम और कफ को बाहर निकाल कर चाती की जखड़न को कम करने में हमारी मदद करती है अगला जो फायदा है वे प्रेगनेंसी में गरवती महिलाओं को अक्षा चक्कर आने की समस्से रहती है इससे रात पाने के लिए इलाइची में के काड़े को गुड़ के साथ पीस्तुबे शाम पीना चाहिए अगला जो फायदा है वे मुह से बद्बू आना मुह से आने वाली बद्बू को इलाइची खाने से तुरंत दूर किया जा सकता है इसको खाने से गले में होने वाली खराज भी दूर होती है और आवाज में भी सुधार आता है अगला है मुहासे और दाग धब्बे एक चम्माच इलाइची पाउडर के साथ मिक्स कर लें थोड़ा सा शहद और मुहासों के दाग पर लगाएं ऐसा करने से लाइची के अंटी बैक्टिरिल प्रोपरटी की कारण स्किन क्लियर होती है और आप इस पेश्ट को मुहासे पर लगा कर राद बर सो जाएं और सुबह ठंडे पानी से चेहरा साफ कर लें इसे मुहासों की समझ से आई भी जल्दी ठीक हो जाती है अगला है फटे हुए होटों में बदलते मौशम में फटे होटे की समझ से आम बात हो गई है ऐसे में इलाइची को पीस कर मक्कन के साथ मिलाकर दिन में दो बाह लगा है साथ दिनों में यह आपको फर्ग दिखाई देगा अगला फायदा है बाल जढ़ना पर दूशन का टैक तनाव और खराब डाइट बालों को कमझ जोर करते दिए जिसके कारण जढ़ने बाल हमारे जढ़ने लगते हैं मगर यह उपाय बालों को जढ़ने से रोकने काफी मुदद करता है साथ ही इससे रूसी की समस्य भी दूर हो जाती है इसलिए आपको इलाइची का सिवन जोरू करना चाहिए आज हमने आपको इलाइची के बारा गजब के फायदों के बारे बात करी यदि आपको आज का यह जानकारी पसंद आई हो यदि आपको आज की वीडियो पसंद आई हो तो आप इसको अधिक सदिक लाइक करें शेयर करें और यदि अभी तक हमें आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही सब्सक्राइब करें ताकि अब रोजा ने इस परकार से वीडियो को देख सकें धन्यवार